पहले पैकेट खरीदकर तो अब स्वयं घर में भोजन के पैकेट बनाकर गरीबों को दे रही हैं सहारा। साथ ही सड़कों पर विचरण कर रहे पशुओं को चारा पानी की व्यवस्था कर मानवता की मिसाल कायम कर रही शिखा सिंह तिवारी। सतना से रविशंकर पाठक की रिपोर्ट।
वंदे मातरम दोस्तों, मैं शिखा सिंह तिवारी, डिग्री कॉलेज अध्यक्ष, बीजेपी कार्यकर्ता एवं आप सबकी युवा समाज सेवी। मैं लॉकडाउन के पहले दिन से ही कुछ गरीब परिवारों को भोजन का पैकेट वितरित कर अपनी मानव सेवा दे रही थी, लेकिन परसों जब मैं भोजन का पैकेट बांट के आ रही थी तो मुझे कुछ जानवर दिखे जो प्लास्टिक पॉलिथीन्स खा रहे थे। उस दिन से मैंने संकल्प लिया कि अपने घर के सामने या रोड में कुछ जानवर दिखेंगे, उन्हें मैं घास खिलाकर अपनी पशु सेवा भी करने की कोशिश करूंगी। तो कल से मैं प्रतिदिन ऐसा कर रही हूँ। आगे भी भोलेनाथ से चाहूँगी कि मुझे वो आशीर्वाद दे कि मैं ऐसा ही कुछ काम करती रहूँ। एवं आज से हमने खुद के घर पर ही 400 लोगों का भोजन बनाकर उन तक पहुँचाने की सेवा प्रारंभ की है। और आज मैं पहले दिन घूडांग की झुंगी झोपड़ी बस्ती पे 400 लोगों को भोजन करा के आई हूँ। एवं आगे भी यही चाहती हूँ कि आप सबका आशीर्वाद मेरे साथ रहे और मैं आगे भी ऐसे ही काम करती रहूँ। एवं सबसे महत्वपूर्ण चीज़, मैं युवा नेता हूँ, सबसे बड़ी बात मैं छात्र नेता हूँ, आप सबके द्वारा मैं बनाई गई हूँ। तो मैं उन अपने छोटे भाई बहनों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। मेरे कुछ छोटे भाई बहन कह रहे हैं हमें एक क्लास से दूसरे क्लास पे प्रमोट कर दिया जाए, जो टेंथ ट्वेल्थ में हैं, जो कॉलेजेस में हैं। मैं उनसे एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ कहना चाहती हूँ, because अभी मैं भी स्टूडेंट हूँ। आपके टीआरएस कॉलेज रीवा से मैं एमफिल कर रही हूँ सोशोलॉजी डिपार्टमेंट से। और मुझे ऐसा लगता है कि जो मज़ा रिजल्ट देखकर दूसरे क्लास में जाने में है, वो मज़ा प्रमोट होने पे नहीं है।
अगर आपसे कोई पूछेगा कि आप सेकेंड क्लास में पहुंच कैसे गए, आप बोलोगे प्रमोट के द्वारा। लेकिन जब आप खुद के परिश्रम से रिजल्ट लेकर आओगे तब आप कहोगे मेरे इतने परसेंट आए थे और मैं खुद से वहां पर पहुंचा। आगे भी लाइफ में आपको बहुत ज़रूरत पड़ेगी आपकी डिग्रीज की, मार्कशीट्स की। तब आपको ये नहीं कहना पड़ेगा मैं प्रमोटेड स्टूडेंट हूँ। आप ये कहोगे कि कोरोना जैसी महामारी जब हमारे देश में चल रही थी तब हमने घर पे बैठ के तैयारी की और आज हमारे इतने परसेंट आए और आज हम यहाँ पर हैं। तो प्लीज़ मेरा एक काइंडली रिक्वेस्ट है आप सब छोटे भाई बहनों से कि प्लीज़ घर पर बैठकर, ये बहुत अच्छा टाइम है आपकी स्टडीज़ करने का, आपको एक अच्छा रिजल्ट लाने का। जो म्यूज़िक में इंटरेस्ट रखते हैं वो घर पे म्यूज़िक से एंजॉय करें, जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं वो घर पर ही तैयारी करें, जो स्टूडेंट टेंथ ट्वेल्थ में है वो आगे की तैयारी करें, जिनके एग्ज़ाम्स नहीं हुए हैं वो अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी करें, जो गर्ल्स फ्री हैं और जिनके एग्ज़ाम्स हो चुके हैं, छुट्टियां हैं, बॉयज़ फ्री हैं, वो कुकिंग सीखें और अपने मम्मी पापा का हाथ बटाएं और कुछ अच्छा काम करने की कोशिश करें, अपनी फैमिली को टाइम दें। और ज़्यादातर हम यूथ में होता है कि हम सोशल मीडिया में और मोबाइल पे ज़्यादा वक्त देते हैं, तो उस चीज़ को मैं कहना चाहूँगी, हाँ मोबाइल मैं भी बहुत यूज़ करती हूँ, बट कुछ टाइम अपनी फैमिली, अपने माँ बाप के लिए भी देना चाहिए। उनके साथ एंजॉय करिए, उनसे कुछ बातें शेयर करिए, उनके मन की बातें जानिए, बहुत अच्छा लगेगा। एक वंडरफुल टाइम है आपकी फैमिली के लिए खुद को जानने का, कुछ सीखने का। तो please enjoy yourself, stay at home, be safe, घर पर रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। माननीय मोदी जी की अपील जो है हमसे, उस पर हमें उनका सहयोग करना चाहिए। भारत माता की जय।